नमस्कार, आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करते हैं। हालांकि स्वागत करवाने वाले सदस्यों की जो संख्या है वो बहुत कम रहती है, पाँच दस में ही सिमट के रह जाते हैं। पता नहीं हमारी क्वालिटी में कोई कमी है या बच्चों को पढ़ना नहीं है, जो भी है, लेकिन हम अपने तरफ से जो प्रयास है वो पूरा करेंगे। आज हम कक्षा11 की विषय हिंदी_साहित्य के पाठ्यपुस्तक अंतरा के गद्य खंड का पहला पाठ ईदगाह है, जो कि प्रेमचंद के द्वारा रचित बाल मनोविज्ञान पर रचित बाल मनोविज्ञान पर आधारित एक बहुत ही अच्छी कहानी है, ईदगाह है। एक बार पढ़ते ही लोगों के दिलो दिमाग पर छा जाती है, हामिद सबका प्यारा हो जाता है। उसी कहानी के प्रश्नोत्तरों पर बात करेंगे। पहला प्रश्न है, प्रेमचंद का मूल नाम था तो धनपत राय श्रीवास्तव। ईदगाह कहानी में व्यक्त हुआ है बाल मनोविज्ञान। ईदगाह कौन से महीने में आती है और कितने रोजों के बाद? ईदगाह रमजान में तीस रोजों के बाद आती है। हम कह सकते हैं कि रमजान का अंतिम दिन। सूर्य को प्यारा, शीतल व बधाई देता सा क्यों बताया है? कि मानव स्वभाव ऐसा है कि जब वह प्रसन्न होता तो दुनिया भर की या तमाम चीज़ें उसे अपने अनुकूल लगने लगती हैं। यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। लोग ईद का इंतजार कर रहे थे और आज वो आ गई, इस कारण सब खुश थे और इसी खुशी व उमंग के कारण लोगों को सूरज है वह बड़ा प्यारा, बड़ा शीतल और बधाई देता हुआ सा प्रतीत हो रहा था। गांव से ईदगाह कितनी दूर था? तीन कोस दूर था। सबसे ज़्यादा खुश कौन थे? तो लड़के सबसे ज़्यादा खुश थे। ईद मुहर्रम हो जाने से क्या आशय है? खुशियों का गम में बदल जाना। हामिद के पिता का नाम क्या था? हामिद के पिता का नाम था आबिद, जो हैजा नामक बीमारी से और स्वर्ग सिधार गए थे या उनका इंतकाल हो गया था। बच्चों की आशा की क्या विशेषता बताई गई है? यही कि बच्चों की आशा जो है वो राई का पर्वत बना लेती है, अर्थात आशा की एक छोटी सी किरण भी उनके सपनों को बड़ा बना देती है। बच्चों के अनुसार चौधरी साहब को सारे जहां की खबरें या सारी दुनिया की खबरें कौन दे जाते हैं? तो वे जिन्नात देते हैं। ईदगाह में पेड़ थे इमली के, किसकी निगाह में सब बराबर है? तो इस्लाम की निगाह में सब बराबर है। इस्लाम की निगाह में सब बराबर कैसे हैं? तो ईदगाह में नमाज के दृश्य का वर्णन करते हुए लेखक लिखते हैं कि रोजेदार नमाज अदा कर रहे हैं, लोग आते जा रहे हैं, आगे जगह नहीं है और नए आने वाले पीछे खड़े होते जा रहे हैं। यहाँ पद और धन का कोई महत्व नहीं है। यहाँ इस पंक्ति को अब ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर पद और धन का कोई महत्व नहीं रह जाता है। और अक्सर हम अन्य धर्म के धर्मों के जो कहें कि धार्मिक स्थल है, वहाँ पर हम देखते हैं कि पाँच सौ रुपये लेकर आप स्पेशल दर्शन करवा देते हैं, या जो ही कोई बड़ा अधिकारी या कोई बड़ा नेता या कोई बहुत बड़े पैसे, बहुत ज़्यादा पैसों वाला या जिसने कुछ मंदिर आदि के लिए कुछ ज़्यादा राशि और उस मंदिर में दान में दी है, अपना नाम कहीं नाम पट्टी का लगवा दी है, तो उन लोगों के आते ही पूरा जो लवाजमा है वो उनके पीछे लग जाता है, पूरी फौज उनके पीछे लग जाती है, बस ये साहब, ये भाई जी, ये दिकड़ा जी, ये फलाना जी, ये ये रह जाते हैं। जबकि इस्लाम में यहाँ न पद का न धन का कोई महत्व नहीं रह जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस्लाम की निगाह में सब बराबर है। मतलब इस नमाज के वक्त यदि कोई मजदूर पहले आ गया, आगे खड़ा है और पीछे कलेक्टर साहब या आपके कोई मंत्री महोदय भी आ गए तो वो पीछे खड़े होंगे, वो भी नहीं कहेंगे कि मैं आगे खड़ा हूँगा और न वो मजदूर कहेंगे कि आप आगे आ जाइए मैं पीछे चला जाता हूँ। ऐसा कुछ नहीं, जो जहाँ जैसे जिस नंबर पर आया वो वहीं खड़ा होता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों बराबर हैं। सभी जो रोजेदारों को एक सूत्र अर्थात एकता में पिरोए रखने का काम कौन करता है? तो उनका भ्रातृत्व भाव, इस शब्द का लेखन ढंग से करें, भ्रातृत्व भाव या भाईचारे की भावना। हामिद के पास कितने पैसे थे? तीन। क्या खरीदा? चिमटा। अगला प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है कि धेलचा_कनकौआ_किसी_गंडेवाले_कनकौए को काट गया हो। पंक्ति से क्या आशय है? सबसे पहली बात तो ये धेलचा का मतलब होता है धेले का, कोड़ी का, और कनकौआ का अर्थ होता है पतंग कहते हैं। गंडे वाला का मतलब बहुत बड़ा और कनकौआ मानी पतंग, कि एक छोटा सा धेले का जो पतंग था उसने बहुत बड़े पतंग को काट दिया। शाब्दिक अर्थ तो यह है इसका, लेकिन यहाँ एक मुहावरे के रूप में प्रयुक्त किया गया है। इसका तात्पर्य यह है कि कुतर्क ने और तर्क देने वाले लोगों को या तर्क को मौन कर दिया, चुप करवा दिया, तो कुतर्क की बात आती है। और यहाँ हामिद की द्वारा कुतर्क किया जाएगा। देखिए कि हामिद और उसके दोस्तों के बीच चिमटे और अन्य खिलौनों को लेकर तर्क वितर्क चल रहे थे। तभी महमूद ने कहा कि हामिद को चिढ़ा, हामिद महमूद ने हामिद को चिढ़ाने के अंदाज में कहा कि तुम्हारा चिमटा तो रसोई घर में नीचे पड़ा रहेगा और हमारा वकील है वो जो कुर्सी पर बैठेगा। तब हामिद को कोई उचित बात तो सूझी नहीं, कोई तर्क तो उसे सूझा नहीं, तो उसने बेईमानी धांधली या मारवाड़ी में राजस्थानी में क्या करें रूम शिखणी चालू कर दी। और धांधली में उसने क्या कहा कि मेरा चिमटा तुम्हारे वकील को कुर्सी से नीचे गिरा देगा और उसका कानून उसके पेट में घुसा देगा। अब कानून को पेट में कोई कैसे घुसा सकता है भाई? इस बात पर सभी बच्चों, ये हालांकि देखा जाए तो ये कुतर्क था, गलत बात थी, लेकिन इस पर भी सभी बच्चे थे वो थे तो उनके पास कोई जवाब नहीं था और वो सारे अवाक अर्थात चुप हो गए। देखा जाए तो यह तर्क न होकर कुतर्क था, पर इसका जवाब भी लड़कों के पास नहीं था। ऐसा लगा जैसे किसी धेले या कोड़ी के पतंग ने किसी बड़े पतंग की डोर काट दी हो, अर्थात उसे मूक कर दिया हो।
तो चिमटे को किन किन उपनामों से पुकारा गया? बहादुर कहा गया, रुस्तम-हिंद कहा गया, खिलौनों का बादशाह कहा गया। सिपाही की टूटी टांग किससे जोड़ी गई? गूलर के दूध से। हामिद ने आमीना को चिमटा खरीदने का क्या कारण बताया? दादी अमीना के पूछने पर हामिद ने बताया कि रोज रोटियाँ बनाते वक्त उसके हाथ जल जाते थे, इसी कारण वह चिमटा लाया है। प्रगल्भ प्रेम की क्या पहचान बताई गई है? प्रगल्भ प्रेम मतलब वाचाल, प्रगल्भ का अर्थ होता है वैसे चतुर। तो प्रगल्भ या वाचाल प्रेम अपनी सारी कसक, सारा प्यार शब्दों में बिखेर देता है, जबकि मूक या मौन एक मतलब जो ज़्यादा बातें नहीं करते लेकिन उनमें प्रेम बहुत है, वो प्रेम ठोस होता है, मतलब स्थायी, रस और स्वाद से भरा हुआ होता है। अभाव बच्चों को उम्र से पहले समझदार बना देते हैं, या बच्चों अभाव उम्र से पहले बच्चों में भी बड़ों के जैसे समझदारी पैदा कर देते हैं। ईदगाह कहानी के आधार पर बताइए, क्या और बच्चों ने के घर में इस प्रकार की किसी चीज़ की कमी नहीं होगी? क्या हमीद के घर में ही चिमटा नहीं था? और बच्चों के घर में क्या सारी चीज़ें उपलब्ध थी? लेकिन अब उनके माता-पिता जीवित थे और उनके पास इन चीज़ों को देखने का वक्त भी नहीं हुआ करता था। हामिद अकेला अपनी दादी के साथ रहता था, तो दोनों में जो भी काम करते वो दादी, तो हमीद उनके पास रहता था, वो सारी चीज़ें देखता रहता था और कमी उसके पास थी, तो उसने सोचा कि क्यों न आज मौका है और आज दादी के लिए चिमटा ले ही लेते हैं। हामिद ईदगाह नामक कहानी का नायक या मुख्य पात्र था। बीमारी के कारण माता-पिता का देहांत हो जाने पर वह अपनी दादी अमीना के साथ रहता था। अमीना के पास आय का कोई जरिया नहीं था, घर में पैसों और चीज़ों की हमेशा ही तंगी रहती थी। हामिद इन सबको देखते हुए बड़ा हो रहा था। वह अन्य बच्चों के साथ मेले जाता है और लेकिन अन्य बच्चों की तरह खिलौने या मिठाई इत्यादि नहीं खरीदता। उसे दादी के जलते हुए हाथ वहां भी नजर आ रहे थे। शायद हामिद के माता-पिता जीवित होते तो वह इस बात पर ध्यान नहीं दे पाता। इसी कारण एक अबोध बालक होते हुए भी वह अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदता है। अपनी सारी इच्छाओं पर संयम रख कर उसने साबित किया कि अभाव बच्चों में भी बड़ों जैसी समझदारी पैदा कर देते हैं। उसके अंदर प्रकाश है, बाहर आशा। विपत्ति अपना सारा दल बल लेकर भी आए तो हामिद की आनंद भरी चितवन उसका विध्वंस कर देंगे। इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। रमजान का महीना बीत रहा है, ईद आई है, बच्चों को मेले जाना है, सब अपनी अपनी थैलियां संभाल रहे हैं, सारे बच्चे अपनी अपनी वो गुल्लक तोड़ रहे हैं या उनके पास जो जमा पूंजी थी वो देख रहे हैं। हामिद भी मेला जाना, मेले जाना चाहता है। उसके माता पिता नहीं है, बूढ़ी दादी है, उसके पास पैसे नहीं के बराबर है, मतलब जैसे नहीं होने के समान ही।
वह हामिद से कहती कि उसके पिता रुपए कमाने गए हैं और अम्मी जान अल्लाह मियाँ के घर से अच्छी अच्छी चीज़ें लाने, जबकि असलियत ये थी कि दोनों इस दुनिया में नहीं है, दोनों का इंतकाल हो चुका है। बस इसी बात से हामिद को रुपए व नियामतें मिलने की आशा जगी है और इसी कारण, आशा के कारण वह बड़ा प्रसन्न है, खुश है और इसी आशा के कारण उसका मन रोमांच और उमंग से भरा हुआ है। हकीकत तो दादी जानती थी, पर हामिद दादी के द्वारा दिखाई गई आशा के सहारे ही प्रसन्न था। अब कोई कठिनाई ऐसी नहीं थी जो उसकी खुशी को छीन सकती थी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।